जय हिंद साथियों, चलिए आज हम फिर से लेकर हाजिर हैं साथियों BEd first year childhood and growing up subject से हम लोग एक क्वेश्चंस को लिए हुए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मीडिया सवाल के पूछता है कि मीडिया क्या है और मीडिया से बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि ये मीडिया के बारे में ज़रूर क्वेश्चंस आते हैं और मीडिया का प्रभाव भी बहुत पूछता है कि आखिर जो मीडिया है वो बढ़ते बच्चों और किशोरों पर इनका क्या प्रभाव पड़ता है। तो कुल मिलाकर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है साथियों। चलिए इसके बारे में हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले मीडिया को समझेंगे कि आखिर ये मीडिया क्या है। तो कुल मिलाकर सबसे पहले ये मीडिया के बारे में अगर हम लोग देखें तो मीडिया एक तरह का तकनीकी माध्यम है, एक तरह का तकनीकी माध्यम है। तकनीकी बोले तो टेक्निकल, यानी कि मीडिया का मतलब क्या, मीडिया से हम लोग रेडियो सुन पाते हैं, टीवी चैनल देख पाते हैं। तो मीडिया एक तरह का संप्रेषण हेतु तकनीकी माध्यम का प्रयोग किया जाता है, वो उसे हम मीडिया कहते हैं या वह मीडिया कहलाता है। मीडिया के अन्य नाम से भी जाना जाता है, <clears throat> यानी कि मीडिया को ही अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसे कि पहला हो गया माध्यम, कहीं माध्यम भी बोला जाता है जिसको अंग्रेजी में मीडियम कहते हैं। दूसरा है जन माध्यम। जन माध्यम का मतलब हुआ कि मास मीडिया का, कई कई जगहों पर इसी मीडिया को जन माध्यम या मास मीडिया के नाम से जानते हैं। तो कहीं कहीं इसको मल्टीमीडिया यानी कि बहु माध्यम से के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरीके से मीडिया को, माध्यम को कई नामों से जाना जाता है। फिर उसके बारे में हम, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि मीडिया के प्रकार, मीडिया के कितने प्रकार होते हैं। तो आपको जानकर यहाँ पता चलेगा कि मीडिया जो है दो प्रकार के होते हैं, एक मुद्रित और एक अमुद्रित। अब मुद्रित मीडिया क्या है तो इसका भी हमको डिफाइन करना पड़ेगा, इसके बारे में भी लिखना पड़ेगा, क्योंकि बहुत लॉन्ग आंसर लिखने होते हैं बीएड फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर के एग्जाम्स में। तो मुद्रित मीडिया के बारे में यहाँ लिखा है, इस मीडिया में सूचना को प्रिंट करके छाप, प्रिंट करके या छाप करके जनता तक पहुंचाया जाता है। बिल्कुल सही, यानी कि इसमें कौन-कौन आ गया, मुद्रित मीडिया। मुद्रित का माने कौन चीज, जो लिख करके सूचना को लोगों तक पहुंचाया जाता है, यानी कि प्रिंट करके या छाप करके पहुंचाया जाता है, इसको हम लोग कहते हैं मुद्रित मीडिया। और जैसे इसका कौन-कौन सा है, समाचार पत्र, यानी कि जो न्यूज़पेपर हम लोग पढ़ते हैं वो एक तरह का छापा हुआ रहता है, लिखा हुआ रहता है। विज्ञापन देखते हैं, और पेपर जब खरीदते हैं तो बहुत सारा आ, चर, आ, बोल सकते हैं प्रचार के लिए बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट का अपना नाम दिलवा देते हैं या किसी भी चीज़ का विज्ञापन दिलवाते हैं। किताब, जो हम लोग किताब पढ़ते हैं, वो भी एक तरह का क्या है, मुद्रित media है, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ छपा रहता है, उसमें कुछ ना कुछ लिखा हुआ है और फिर हम लोग उसको पढ़ते हैं। फिर अगला है अमुद्रित media. अमुद्रित का मतलब क्या हुआ? मुद्रित माने हुआ आ, आपका आ, लिखा हुआ, और अमुद्रित का मतलब क्या हुआ? अमुद्रित इस media में सूचना को सुनकर या देखकर समझा जा सकता है। अमुद्रित media उस वह कहलाता है जिसको हम सुन सुन के या फिर देख कर के सूचना जो है प्राप्त करते हैं। जैसे कि रेडियो, रेडियो हम लोग सुनते हैं, सुन के आ, आ, कुछ सूचना को प्राप्त करते हैं, या फिर टीवी हो गया, उसमें हम लोग वीडियोज देखते हैं। तो इस तरीके से ये कहलाएगा अमुद्रित media. अब उसके बाद हम लोग पॉइंट्स यहाँ बनाया हुआ है media की आवश्यकता। दोस्त, media की आवश्यकता क्यों पड़ी होगी? तो यहाँ लिखा हुआ आज के युग में तकनीकी का उपयोग जोरों पर है, यानी कि आज के युग में सभी चीज़ें टेक्निकल है। देख रहे हैं कि सभी चीज़ें ऑनलाइन हो गया है, नहीं? ऑनलाइन का मतलब अब कौन उतना, अब हिसाब किताब भी रखना है तो पहले वाले लोग पहले ए, आ, क्या बोलते थे, एक लिस्ट बनाते थे कि इसके पास कितना पैसा बकाया है। लेकिन अब क्या है, ये तकनीकी, तकनीक मतलब टेक्निकल, सब अब ऑनलाइन से जुड़ा हुआ है। तो इस तरीके से साथियों media की आवश्यकता बहुत ज़ोरों पर है और इसका आवश्यकता इसलिए पड़ा, इसकी आवश्यकता आज के डेट में बहुत बढ़ गई है। बिल्कुल सही, आज के डेट में जो बोल सकते हैं अमुद्रित media का, अमुद्रित मतलब कि टेक्निकल का बहुत यूज बढ़ गया है। बढ़ते हुए media की आवश्यकता का प्रभाव शिक्षा के क्षेत्रों पर भी पड़ा है, यानी कि बढ़ता हुआ जो media की आवश्यकता है वो उसका प्रभाव कहाँ पड़ा है, शिक्षा पे भी पड़ा है। जैसे कि हम लोग एजुकेशन लेते हैं, अभी आज के डेट में कोरोना के वजह से सभी चीज़ें बंद पड़ी है, लेकिन बहुत सारे टीचर्स स्टूडेंट्स ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं। media की आवश्यकता को इन बिंदुओं से समझा जा सकता है। अब media की आवश्यकता क्यों पड़ी, तो इसके लिए दो बिंदु बताया गया, पहला प्रेरणा और दूसरा सीखने के उपयुक्त माध्यम, यानी कि इस media से प्रेरणा मिलती है और दूसरा सीखने की उपयुक्त माध्यम, एक तरह से लर्निंग एप्टीट्यूड, यानी कि इससे जो है आ, अंदर जो है सीखने का गुण एक तरह का आ, बोल सकते हैं भावना आता है। फिर था आग क्वेश्चन में हम लोगों का, अब यहाँ पे देखें क्वेश्चन, तो यहाँ क्वेश्चंस क्या है, बढ़ते बच्चों और किशोरों पर media का प्रभाव। ये तो हम लोग media के बारे में अभी तक के समझे कि media क्या है, media के प्रकार क्या है और वो दोनों का डेफिनेशन, मुद्रित अमुद्रित। लेकिन अगर सवाल को अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो यहाँ एक और यहाँ लिखा है कि बढ़ते बच्चों और किशोरों पर media का प्रभाव को भी विवेचना करना है। तो इस क्वेश्चंस को हम लोग करने के लिए यहाँ पे एक टॉपिक बनाए हुए हैं, बढ़ते बालकों पर media का प्रभाव।
यानी कि बढ़ते बालकों पर मीडिया का क्या प्रभाव है उसको हम लोग देखते हैं। मीडिया का बालकों और किशोरों के विकास पर बहुत प्रभाव पड़ता है। बालकों और किशोरों पर पड़ने वाले प्रभाव सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकते हैं। मतलब साथियों ये कि जो मीडिया होता है, यानी कि जो टीवी चैनल्स होते हैं या फिर बहुत सारी किताबें भी होती हैं, तो वो बच्चों पर एक तरह से सकारात्मक यानी कि एक सही दिशा में भी प्रभाव डालती है और एक नकारात्मक मतलब कि निगेटिव डायरेक्शन में भी, दोनों ही प्रभावशाली होता है। जहाँ एक तरफ मीडिया द्वारा लिखी गई अच्छी और ज्ञानवर्धक चीज़ों को सीख सीखता है और कौशल का विकास करता है, वहीं दूसरी तरफ मीडिया द्वारा दिखाई जाने वाली हिंसा, अपमानजनक भाषा को देखकर बच्चों पर बुरा प्रभाव भी पड़ता है। यहाँ बोला जा रहा है कि एक तरफ मीडिया के द्वारा लिखा गया अच्छी अच्छी चीज़ जो है, जो जब बच्चे पढ़ पढ़ेंगे तो उनका कौशल का विकास होगा, लेकिन दूसरी तरफ दूसरी तरफ मीडिया द्वारा दिखाया जाने वाला, देखते हैं चैनल पर कहीं मार काट दिखाया जाता है, कहीं अभद्र भाषा का प्रयोग किया जाता है, तो इससे बच्चा क्या सीखेगा? गलत भावना की ओर जाएगा, गलत प्रभाव पड़ेगा उस पर। फिर आगे लिखा है, मीडिया के सकारात्मक और नकारात्मक पहलू निम्नांकित है। यानी कि मीडिया के जो है सकारात्मक, यानी मीडिया एक तरह से सही भी है और एक तरह से खराब भी है। चलिए वहाँ पे हम लोग दिखाने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन से सही है और कौन-कौन से गलत है। तो पहला पॉइंट है शिक्षा। टीवी का इस्तेमाल करके, टीवी का इस्तेमाल करके बच्चों को ज्ञानवर्धक बनाया जा सकता है। टीवी पर शैक्षणिक कार्यक्रम दिखाकर बच्चों को सरल गणित, सामान्य ज्ञान, वर्णमाला आदि सिखाई जाती है। तो दोस्त यहाँ पे ये बोला गया कि शिक्षा के क्षेत्र में टीवी का इस्तेमाल करके बच्चों को ज्ञानवर्धक चीज़ें बताया जा सकता है, ज्ञान वाली बातें बताई जा सकती है। वहाँ शैक्षणिक कार्यक्रम, शिक्षा वाली जो चीज़ें बताई जाती है अगर टीवी से, तो वो बच्चों के लिए क्या होगा, एक सकारात्मक पहलू है। यानी कि ऐसे अगर होगा टीवी के द्वारा तब एक तरह से सही बात है, यानी कि बच्चों के लिए सही साबित होगा। लेकिन वही अगर हम दूसरा पॉइंट को लें, हिंसा, यह वयस्कों से लेकर बालकों तक, यानी कि हिंसा एक ऐसी चीज़ है जो जिसका प्रभाव बच्चों पर और वयस्क यानी कि जो युवा हैं उन पर भी पड़ता है। तो टीवी में के कार्यक्रम बहुत लोकप्रिय होते हैं, यानी कि देखते होंगे टीवी चैनल्स पे जब हिंसा, मार काट ये सब दिखाया जाता है तो ये बहुत लोकप्रिय होते हैं। प्रसारित हो, होने वाले कार्यक्रम में मसाला डाला जाता है, मतलब कि जो टीवी चैनल्स दिखाए जाते हैं उसमें झूठ झूठ भी बहुत बोला जाता है। इसलिए झूठ बोला जाता है ताकि उनका चैनल जो है ग्रोथ हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनको देखें, इसलिए वो लोग जो है कार्यक्रम में मसाला डाल के भी दिखाते हैं। मसाला डालने का मतलब हुआ कि तो यहाँ मसाला डालने का मतलब है कि उस कार्यक्रम में बहुत सारी झूठी चीज़ें, गलत चीज़ें भी दिखाई जाती है ताकि उनका चैनल जो है ग्रोथ करे, क्योंकि अब ऐसी चीज़ों को भला कौन नहीं देखना चाहता है। तो लोकप्रियता को बढ़ाने के लिए, मतलब कि चैनल को ग्रोथ करने के लिए जो है कार्यक्रम में हिंसा, रोमांस, बलात्कार आदि जैसे चीज़ें दिखाई जाती है। यानी कि जो चैनल वाले होते हैं अब झूठी खबरों को ज़्यादातर पेश करते हैं ताकि उनका चैनल ग्रोथ हो, लोकप्रिय हो, इसलिए कार्यक्रम में हिंसा दिखाएंगे, रोमांस दिखाएंगे, बलात्कार दिखाएंगे, ये सब चीज़ें दिखाई जाती है। और इन कार्यक्रमों में दिखाई दिखाई गई चीज़ों को देखकर किशोर और वयस्क हिंसा के भाव आता है। यानी कि जब ऐसे बच्चे बच्चे जो है इन सब चीज़ों को देखेंगे तो उनके मन में क्या आएगा, हिंसा करने की भावना आएगा। तो इस तरीके से हिंसा क्या है, एक तरह से नकारात्मक पहलू है, माने कि ये बच्चों के लिए, वयस्कों के लिए अच्छी चीज़ें नहीं है। फिर वही बात करें तीसरा पॉइंट, जिसको हम लोग कहते हैं लैंगिकता यानी सेक्सुअलिटी। टीवी की दुनिया अब किसी से छुपी नहीं है, बिल्कुल सही। अब टीवी को कौन नहीं जानता। किसी भी कार्यक्रम में अश्लील चीज़ें दिखाई जाती है, माने गलत गंदी वीडियोज दिखाई जाती है। इसे देखकर बच्चे के जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ता है, बिल्कुल सही। यानी कि अश्लील चीज़ें दिखाई जाएंगी, गंदी वीडियोज दिखाई जाएंगी, तो इन वीडियोज को देखकर बच्चे के जीवन पर क्या होगा, बुरा प्रभाव पड़ता है। क्योंकि वे अप्राकृतिक यौन तरफ, यानी कि उनके अंदर मैच्योरिटी नहीं भी रहती है, तो अननेचुरली वे लोग क्या करते हैं, एक यौन की तरफ जुड़ जाते हैं, सेक्सुअल के तरफ मुड़ जाते हैं और यौन शोषण की घटना को अंजाम दे देते हैं। मतलब कि अगर गंदी वीडियोज देखेंगे, उनके अंदर सेक्सुअल की भावना आएगा और उनके अंदर ऐसी भावना आएगी तो किसी भी लड़की से छेड़खानी कर सकते हैं। मतलब कि ऐसी दिन प्रतिदिन न्यूज आते रहती है। तो यही सब नकारात्मक पहलू के कारण होती है। इस इस तरीके से लैंगिकता भी क्या है, एक नकारात्मक पहलू है। तो दोस्त ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जिसको हम लोग किए आ, मीडिया के बारे में। तो I hope साथियों कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा और आप ज़रूर इन चीज़ों को नोट्स बनाइए। और फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियोज के साथ जो भी childhood and grow growing up के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो तब तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।